नमस्कार जोहार मैसंजे और आप देख रहे हैं न्यू ज्वार्खन चलिए जानते हैं सुबा से लेकर साम तक की तमाम बड़ी कबरों को मौसम का पूरू अन्वान 30 और 31 को यलो अलर्ट ग्रांची समय ज्वार्खन के कई जिलों में 30 और 31 मार्च को मौसम में बदला होगा भारतिय मौसम विज्ञान विभाग ग्रांची केंद्र ने इन दोनों दिनों के लिए यलो अलर्ट जारी किया है इनके अनुसार राज्य के मद्ध और दचनी भाग में 30 से 40 किलोमेटर परति घंटे के रप्तार से हवा चले की वजरपाद भी हो सकता है मौसम में या बदलाव योपी 36 गड़ की और से बढ़ रही दचनी पुर्वी हवाओं के कारण हो रहा है निलामबर पितामबर सहदत दिवस आज जारकन के सीमह मंतो सोरेन समयत कई मंत्रियों ने देश रधांजली हर साल 28 मार्च को निलामबर पितामबर सहदत दिवस मनाय जाता है आजी के दिन सन 1869 में अंग्रेजों ने बिना कोई कानूनी कारवाय किये उन्हें फांसी देदी थी एसी अधार पर पूरे जार्खन में 28 मार्च को निलांबर पितांबर दोनों भाईयों का सहदत दिवस मनाय जाता है या वेर सहित पलामो जिले के चेमो सान्या गाउं के रहने वाले थे निलांबर पितांबर सहदत दिवस पर जार्खन के सीम हेमंतो सोरेन सहित कई मंत्रियों ने ट्वीट कर सरधांज ली थी सीम हेमंतो सोरेन ने वेर सहित निलांबर पितांबर को नमन किया यहोंने ट्वीट कर लिखा है कि अंग्रेज सासन के खिलाप विद्रो करने वाले जहारखन के माटी के वेर सपूत अमर वेर सहिद, निलामबर पितामबर जी के सहादा दिवस पर सत सत नमन जहारखन के वेर सहीद अमर रहे जहारखन। अगर आगे बढ़ने से पहले आपस रिक्वेस्ट है कि अगर आप चानल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चानल को सस्क्राइब करके बैल अकिन प्रिस कर देख जिससे आपको जारकन की हर शोटी बड़ी खबर अपडेट आप तक पहुंसता रहे चलिए बढ़ते हैं खबरों की और उदयमान सूरिकू अर्गदेने के बाद चाती छट का समापन सहिबगन सहित पूरे जारकन में चार दिवसिय लोक आस्था नेम निष्ठा सूरी उपासना का महा पर्व चाती छट पूजा के चौति और अंतिम दिन मंगलवार अहल सुभा को सांति पूर्ण तरीके से संप उदयमान सूरिकू अर्गदेने के साथी चट वरत्यों ने चट का पारण किया और चाती छट का समापन हुआ पलामो के नावा बजार में पिकफ वहन ने पिता पुतरी को रौंदा मौत के बाद लोगों ने किया सड़क जाम पलामो के मेदनी नगर और अंगाबाद के मार के नावा बजार इस्तित चोंगाओ धाम इस्तित एनेच अंठानबे पर पिकफ वहन के धके से पिता पुतरी की मौत हो गई ये घटना मंगलवार के सुभा पांच बजे की बताए जा रही है घटना के बाद आकरोशित लोगों ने सड़क एनच अंठानबे को जाम कर दिया जानकारी का नुशार मिरतक फिरोज खान और उसकी पंदरा वर्सिय पुतरी समा परवीन चौगोना धाम के पा नाव बजार पुलिस ने डाली गाउं से पीकफ वहान को जब्त कर लिया है पुलिस ने बता है कि चाला को गिरबतार किया है सड़क जाम की सूचना मिलने पर चातरपूर के अंचला अधिकारी उन नाव बजार के जीला अधिकारी घटनास तल पर पहुँचकर आकरोशित लोगों को शमझा बुझा कर सड़क जाम को हटाया जिसके बाद आवागमन सुरू हुआ मिर्तक के परिजनों को सरकारी परवधान के अनुशार मुआउजा रासी देने की घोशना की गई चाती चात महापर्व संपन पतरातू डेम सहित भुरकुंडा कोलांचल छित्र में आज छट वरत्यों ने उकते शोरी को दिया अर्ग आज रामगड के पतरातू डेम सहित भूरकुंडा कोलांचल छेतर में उक्ते शूरी को अर्ग देने के साथ चाती छट महापर्व संपन हुआ छट वरतियों ने अस्ता चलगामी भगवान भासकर शूरी देव को सुमार साम को अर्ग दिया था वही आज उक्ते शूरी भगवान भासकर खू अर्ग देने के साथ चात महापर्व संपन हो किया आपको बताते चले कि पतरातू डेम नलकारी नदीत अटपर हजारों की संख्या में चात वरति सहित सरधालों की भीड उम्री थी इस दोरान चेतर के गन्यमान लोग भी चट घाट पहुँचे वही चट पूजा युवास समेती ने सूरी को अर्ग देते हुए चट वरतियों के बीच दूद वितरन किया पुलीस कर्मी विविधी व्यास्था को लेकर मुस्ताद रही इसके अलावा पतरातु भुरकुंडा को लांचल के आसपास भधानी नगर और बासल चेतर में भी नदियों और तलाबों पर चट वरति पहुँचे और भागवान आदित्ति को कल संध्या कालिन आर्ग के आज उगते शोरी को अर्ग दिया एस दोरान पुरा चेतर छट मा के भक्ती के तोशे भक्ती माय रहा रांची में नई टेक्सेशन प्रनाली लगू सत्तर परतिशत घरों का कम हुगा होल्डिंग टैक्स राजिसरकार के फासले के बाद राजधनी रांची में नई सिरेसी होल्डिंग टैक्स का निर्धारन कर लिया गया है नई टेक्सेशन प्रनाली में अब सहर के दो लाग पच्चिस जार घरों को बढ़े हुए टैक्स से राहत मिले की इस समन्द में टैक्स कलेक्शन का काम कर रहे कर्मियों की माने तो नई दर लागू होने से सहर के सतर परतिशत घरों को सिधे तोर पर फायदा होगा वही विवसाईग भावनों के टैक्स भी नई परनाली से काफी कम होगे पूरों में जहां टैक्स का निर्धारन सरकल रेट पर होता था अब इसका निर्धारन परमेंडल अस्तर पर कर दिया गया है मतलब दचनी छोटा नाकपूर छेतर में पढ़ने वाले रांची, खुंटी, सिम्डिगा, लोहरतगा वा गुमला की जमीन की दर के आधार पर आधार पर आधार निर्धारन हुआ था इससे अवासिय भावनों का टैक्स, 20-30 पर तिसत वही व्यवसाई की भावनों का टैक्स, 8-10 गुना बढ़ गया था अचानक होई इस टैक्स व्रधि से व्यवसाई वर्ग भी नराज हो गया था वही सत्ताधारी दल के मंत्री भी इससे नराज थे इससे देखते हुए टैक्स एसन प्रणाली को बदल कर अब नैसरे से परमंडल अस्तर पर टैक्स की गन्ना की गई सरहुल का प्रसाद खाकर 150 से ज़्यादा लोग बीमार, चना और गुड खाने के बाद बिगडी लोग की तब्यद, 56 लोग की हालत गंभीर सरहुल पर प्रसाद के नाम पर लोगों में चना गुड बाटा गया, इसे खाकर 56 लोग बीमार पड़ गए घटना लातेहार जिले के चंदवा की है, जहां चेटर और सासांग पंचायत के लगभग 150 से ज़ादा लोगों के बीमार होने की खबर सामने आई है इन इलाकों में कई तरह की अफ़ा है, कई लोग बीमार हैं लेकिन घर में ही दवा लेकर पड़े हैं, लोग की तब बेच जब खराप होनी शुरू हुई तो इलाके में अफ्राता फ्री मच गई कई लोग को चंदवा, CSC और लाते हर सदल में भरती करा किया, दो लोग की गमफीर हलत को देखतो हुए उन्हें रिम्स राफर कर दिया गया है, 56 लोग के इस्तिती गमफीर बताए जा रही है, सरूल पर चेटर और सासांग पंचायत के से खड़ों लोग, दामर सकती, खु पायावा इस्तिती की जानकारी, रज के चिकित्सा विभाको मिली, तुरंद एक टीम तयार कर गाउं भेजा किया, रबिवार की रात साढ़े नौ बजे से, देर रात, ढ़ाई बजे तक सेकडों गरामिनों का उप्चार हुआ, इसमें से कई लोग की इस्तिती अब पहले स जानचपूरी होने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है, फिलाल मरिजो का अलाज किया जा रहा है S.O.F. वर्योजना के तहत मुबाइल टावर लगाए चांगे इसको लेकर आज मंगलवार को A.D.G. अभ्यान समंधित जिले के S.P. के शाद जहारखन पुलिश मोख्याले में शमिक्षा बैठा करेंगे जिन जिलों के नकसल परभाविज शेत्रों में मुबाइल टावर लग में मदद मिलेगी शाद ही मबाइल कवरिज इन अकसल परभाविज शेत्रों में वाम पंथी उगरवात से निपटने में गेम चेंजर साबित हो शकता है 244 बसे खरीदी जाएंगी रांची में ऐसी इलेक्ट्रिक सीटी बसे चलेंगी जारकन सरकार रांची नगर निगम चेत्र में यात्रियों की शुविदाएं बढ़ाने और नीजी वाहनों का तबाव काम करने के लिए सारवजनिक परिवहन प्रनालिव विक्षित करेंगी कल मुख्यमंत्री हिमंतु सोरिन की अध्धकस्ता में हुवी केविनेट की बायठक में इस प्रस्ताव पर मंचुरी दी गई है पी-पी मोड पर वसो के संचलन के लिए तीन पक्च होंगे रांची नगरनिगम रूट तै करेगा और ओपरेटरों को मिलने वाली रासी उपलब्द कराएगा ओपरेटर रुफन बसों का परिचलन करेगा और ड्राइवर मुहिया कराएगा रामनोमी को लेकर 31 मार्च तक अधिकारियों वा कर्मचारियों की छुटी रद ड्रोन से जुलूस की होगी निगरानी कुल्हान पर मंदली अयुक्त मनोज कुमार वा कुल्हान रेंज की डियाजी अजय लिंडा ने रामनोमी पर वोको लेकर कल सुमार्ख हो तीनों जिले के वर ये पदधिकारियों की साथ ऑनलाइन बाठक की आयुक्त ने सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि 28 मार्च से 31 मार्च तक कोई पदधिकारी वा कर्मचारी जिला मोख्याले छोड़कर नहीं जा सकते हैं धनबाद रेल थाने के इस्पेक्टर की हार्ड अटाक से मौथ धनबाद रेल थाना के इस्पेक्टर अमरजीत प्रसाथ की मंगलवार को माथ हो गई अमरजीत प्रसाथ फिलाल निलंबित थे वा रेल थाना से पैदल ही रेल एसपी कार्याले जा रहे थे रास्ते में ही सड़क किनारे गिर गए आसपास के दुकंदारों ने उन्हें उठा कर बगल के रेल एस्पताल ले गए रेल एस्पताल से पुलीस इंस्पेक्टर खू एसेन जलान एस्पताल ले जाए किया वहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत्ध खुशुत कर दिया उनके उम्र लगभग बावन वर्स बताई जा रही है उनके परिजन जमसितपूर में रहते हैं रेल इस्पेक्टर अमरजीत प्रसाद की मौत के बाद जालान अस्पताल में रेल डियस्पी शाहित आन्ने पुलिस कर्मी पहुंचे